हाई गाईज, वेलकम बैक टो अटोरश, आएम ओमकार और आज देखेंगे निसान मैगनाइट को मैगनाइट एवेलेबल है फाई वेरेंट्स में XC, XL, XV Executive, XV and XV Premium इस वीडियो में देखते हैं मैगनाइट XL को यानि की सेकंड बेस मोडल को सो लेट्स गेट स्टार्टेड वैसे तो निसान इंडिया के पास ओनली टू मोडल्स है मैगनाइट एड कीक्स कीक्स है एक सब 4 मीटर कॉम्पैक SUV एड ये जिस प्राइस पॉइंट पे आती है उसमें ये कमपीट करती है टाटा पंच एड रेनो काईगर के साथ रेनो की काईगर भी मैगनाइट की ही प्लाटफॉम पर बनाई गई है तो आईए देखते हैं मैगनाइट एक्सेल को इन डेटेल यहाँ पर है एक एग्रेसिव डिजाइन के साथ डियल टोन फ्रेंट बंपर दच्सन जैसी दिखने वाली बड़ी सी ग्रिल है अलोंग विद क्रोम गार्निश और इसी के उपर है निस्सान का ओल न्यू लोगो शार्प और मीन डिजाइन के हेड लैम्स है और यह हेलोजन उनिट से है यहाँ नीचे बंपर में क्रोम की गार्निश है जहाँ पर टॉप मॉडेल्स में डे टाइम रनिंग लाइट्स आते है फ्रंट फॉगलेंब्स के लिए प्रोविजन भी यहाँ पर दी गई है जहाँ पर आप आप्टर मार्केट में फॉगलेंब्स एड कर सकते हो एंड सबसे नीचे यह सिल्वर फ्रंट स्किड प्लेट है जो इससे एक टफ लूप देती है इलेक्ट्रिक आउटसाइड मिरर से अलोंग विद लेडी टर्न इंडिकेटर्स प्रंट फेंडर्स के उपर मैगनेट की ब्रैंडिंग है जो इस कार को एक यूनिक टच देती है देखते हैं वील्स को यहाँ परे 60 मिंच के स्टील वील्स और इनके उपर डुएल टोन में वील कवर्स प्रेजेंट है C8 के टायर्स आते हैं और इनका साइज है 195 x 60 R16 का इसे और ज़्यादा माचो लूग देने के लिए साइड में और वील अर्चेस के उपर ब्लैक प्लास्टिक लैडिंग का यूज किया है A पिलर्स, B पिलर्स और C पिलर्स ब्लैक आउट किये गए है यहाँ उपर है इंटिग्रेटेड डिजाइन के साथ सिल्वर रूफ रेल्स लेकिन यह फंक्शनल नहीं है रूफ के एंड में है यह माइक्रो एंटिना स्पोर्टी सा दिखने वाला रियर स्पोईलर है अलोंग विद हाई माउंटेड स्टॉप लैम रियर वाइपर, वाशर एंड डीफोगर इसके सभी वेरियंट्स में मिलते है युणड़े ने यहाँ से कुछ तो सिखना चाहिए स्प्लिट डिजाइन के टेल लैम्स है और ये भी हल्गोजन उनिट सी है डियल टोन में फिनिश रियर बंपर है और इसके उपर 4 रियर पार्किंग सेंसर भी आते है और जस्ट लाइक फ्रंट, रियर में भी सिल्वर स्किड प्लेट दी गई है जो कंप्लिट करती है इसके SUV डिजाइन को कुछ ऐसी दिखती है निस्सान की रिमोट की जिसके उपर है लॉक और अनलोक के बटन्स डॉर हैंडल्स बॉडी कलर में आते हैं तो ओपन करते हैं डॉर्स को और देखते हैं मैगनाइट एकसेल का इंटिरियर यहाँ पर है ड्राइवर साइड कंट्रोल्स जिसमें है पाउर मिरर्स और पाउर विंडोस के कंट्रोल्स यह देखलो इसका डैश्बोर्ड लैयर डिजाइन और डिवल टोन फिनिश के साथ यह बहुत ही अच्छा लग रहा है यह रहा सेंटर कंसोल और डैश्बोर्ड की सबसे टॉप में है यह एक्जागोनल डिजाइन के AC वेंट्स और इनके ऊपर सिल्वर गार्निज दिया है इस वेरियंट में इंटेग्रेटेड ऑडियो सिस्टिम भी है अलोंग विद ब्लुटूथ, एफम रेडियो, एयूएक्स और यूएस्बी कनेक्टिविटी नो डाउट एक सेकंड बेस मोडेल है लेकिन इसमें भी अटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दिया है जोकि एक बहुत अच्छी बात है फुल मार्क्स और निसान इंडिया यहाँ नीचे बहुत सारा ओपन स्टोरेज एरिया भी है एन एक 12 बोल्ड का फॉर आउटलेट है अटोमेटिक एंड मैनियल बोट आप्शन्स आते है यहाँ परें 5 स्पीड का मैनियल ट्रांस्मिशन एन उसके बाद है ड्योल कब फोल्डर्स यह देखलो इसकी फ्रेंट सीट्स जो किया आती है अज़स्टेबल हेड रिस्टेंस के साथ सीट्स के उपर ड्योल टोन में फैब्रिक अपॉल्स ट्री भी गई है इसका गेज क्लस्टर फुली डिजिटल है एन यह दिखने में फुचरिस्टिक लगता है स्टेरिंग के उपर लुटूथ एंड ओडियो के कंट्रोल्स भी प्रेजेंट है उपर है हेलोजन डॉम लैंप्स एंड सन वाइजर अलोंग विद फैनिटी मिरर एंड नीचे एक डिसेंट साइज का गलोब बॉक्स भी है तो आईए देखते हैं मैगनेट के रियर सिट्स को इसमें आता है ब्लैक ग्रे का ड्यूल टोन इंटिरियर थीम एंड इंटिरियर के डॉर हैंडल्स सिल्वर में फिनिश्ट है डॉर पैट्स के उपर ये ग्रे कलर का फैब्रिक यूज़ किया है जो इस केबिन को एक प्रीमियम फील देता है ओडियो सिस्टेम की बात करें तो यहाँ पर आता है फोर स्पीकर्स एंड टू ट्विटर्स का ओडियो सिस्टेम ये रही रियर सिट्स जोकि आती है टू एडजस्टेबल हेड डिस्टेंस के साथ रियर सिवेंट्स तो नहीं है लेकिन यहाँ पर एक बड़ा सा स्टोरेज है रिया है देखते हैं इसके बूट स्पेस को टेल गेट के उपर है फूल प्लास्टिक लैडिंग एंड रियर पार्सल शेल्ट भी इसमें आता है यह देख लोग बूट स्पेस जो है 336 लिटर्स का बूट फ्लोर के निचे स्टील रिम का स्पेर वील है और इसका टायर साइज है 185 बाई 65 आर 15 का यह रही डाइमेंशन्स मैगनेट की स्क्रीन के उपर और इसका ग्राउंड क्लेरंस है 205 mm का कलर्स ओप्शन्स में 5 सिंगल टोन कलर्स है और 3 डूल टोन कलर्स है और यह ही सेफटी फीचर्स जो इसके सेकंड बेस मोडल में आते है मैगनेट में टोटल 2 पेट्रोल इंजिन से एक है 1 लीटर का नेचरिल अस्परेटेड पेट्रोल इंजिन और दूसरा है 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजिन डिजल इंजिन का अप्शन या पर नहीं मिलता और यह है इसकी प्राइसलिस आते हैं आते हैं तो आते हैं प्राइसलिस